नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur के हिंगना थाना क्षेत्र अंतर्गत अवैध सुपारी का मामला उजागर हुआ है और ख़ास बात तो ये है कि ये सुपारी रेसिडेंशियल एरिया में बड़े धड़ल्ले से कई सालों से यहाँ पे चलाए जा रहे हैं। आ, हम अपने वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ वहाँ पहुँचे, कुछ देर इंतज़ार किए तो वहाँ पे एक छोटा हत्ती भी आई जिसमें पूरी तरह से सड़े हुए सुपारी वहाँ पे भरी हुई थी। ये सुपारी वाले जो ड्राइवर थे उनसे जब हमने बातचीत की तो बातचीत में उन्होंने बताया कि ये किसका माल है हमें पता नहीं, कहाँ से आता है हमें पता नहीं, हमें सिर्फ फ़ोन आता है, यहाँ से माल उठाना है और यहाँ पहुँचाना है, हम वो काम करते हैं। यानी कि ये कह सकते हैं कि इसमें ये सुपारी, अवैध सुपारी के सिलसिले में काफ़ी बड़ा रैकेट nagpur में चल रहा है। और ख़ास बात तो ये है कि हिंगना पुलिस और फूड डिपार्टमेंट इस पे मौन है। तो कहीं ना कहीं से हिंगना पुलिस के जो डीबी कर्मचारी है या फिर इस एरिया के जो बीट मार्शल हैं उन पे एक बड़ा प्रश्न निर्माण होता है। तो पुलिसकर्मियों पे तो निर्माण होता ही, क्योंकि जब वहाँ पहुँचे तो रेसिडेंशियल एरिया में गेट बंद था और वहाँ पे मशीनों की आवाज़ बड़ी तेज़ी से बाहर आ रही थी, यानी कि आसपास के लोगों को तकलीफ़ तो हो रही थी। हमने आसपास के लोगों से थोड़ी देर बातचीत करने की कोशिश की तो पता चला कि यह काम संदीप मिश्रा का है और संदीप मिश्रा का काफ़ी दबदबा है जिसकी वजह से कोई कुछ बोल नहीं पाता है। यानी कि ऐसा है कि एक तो इलीगल तरीके से काम करना, रेसिडेंशियल रेसिडेंशियल एरिया में काम करना और ऊपर से अपना दादागिरी का धाक जमाना, ये भी यहाँ पे किया जा रहा है, लेकिन पुलिस प्रशासन मौन है। दोस्तों, सूत्र बताते हैं कि ये जो सड़ी सुपारी है वो इंडो, इंडोनेशिया से का माल है, इंडोनेशिया का सामान है। और दूसरी बात ये है कि ये सड़ी सुपारी का सिर्फ सड़ी सुपारी नहीं बनाते हैं, बल्कि जो खर्रे में जो सुपारी यूज़ करते हैं मशीनों में उसको छोटा किया जाता है और छोटा करने के बाद ये खर्रा भी बेचते हैं। सूत्र बताते हैं कि दुकानदारों को, जो खर्रे वाले पान ठेले वाले हैं, उनको दस रुपये में संदीप मिश्रा खर्रा बेचते हैं और बाद में उस खर्रे को दुकान वाले अपने रेट में बेचते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि फूड डिपार्टमेंट और हिंगना पुलिस इस पे मौन है, तो पुलिसकर्मियों के कार्य प्रणाली पे एक बड़ा प्रश्न फिर से निर्माण होता है। इस संबंधित हम संबंधित अधिकारियों से बातचीत करने की भी हम कोशिश करेंगे और अहम खुलासे अगले एपिसोड में हम फिर लेकर आएंगे, क्योंकि यह मामला यहीं विराम नहीं लेने वाला है। हमने संदीप मिश्रा से इसके बाद कांटेक्ट करने की कोशिश भी की। संदीप मिश्रा ने हमें बताया कि कोई व्यक्ति हैं उनके परिचित जो इस संबंधी डॉक्यूमेंट्स लेकर आ रहे हैं, लेकिन अभी तक दो तीन दिन बीत चुके हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स लेकर नहीं आया। और हमने जब बार-बार फ़ोन करने की कोशिश की, भाई आपकी राय क्या है, या सही है गलत है, आप अपने डॉक्यूमेंट्स है तो हमें शो कीजिए ताकि हम इसके ऊपर खबर चलाने वाले हैं, तो संदीप मिश्रा ने फ़ोन उठाना बंद कर दिया और इसके बाद हमें ये खबर आप तक लेकर आनी पड़ी। अगले एपिसोड में अहम खुलासे फिर हम आप तक लेकर आएंगे। हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।